सुल्तानपुर में विधायक के गनर का हुआ निधन गनर राकेश चौधी ने मेदानता में तोड़ा दम कातिल अभी भी पुलिस की गिरफ्ट से है फरार कातिल को खोजने में उल्ची है पुलिस टी सुल्तानपुर में बीते दिन विधायक सुहेब के गनर ने दम तोड़ दिया उन्होंने मेदानता हॉस्पिटल में अपनी आखरी सांसे ली लेकिन अभी तक उनका गुनहगार पुलिस की गिरफ्ट से फरार है किसी को नहीं पता कि आखर वो कौन है और सच में दिखता कैसा है नमस्कार महुकिरन आप देख रहे हैं निउस टाइम नेशन सुल्तानपुर में बीते 25 अक्टूबर को श्रम जीवी एक्सप्रस में सवार गनर राकेश चौधरी पर हमला हुआ राकेश गाजीपूर से विधायक सुहेब अनसारी के एक गनर थे जो ड्यूटी पर जा रहे थे इसी दौरान सुल्तानपुर जंक्शन से थोड़ा पहले ही एक बदमाश ने उन पर चाकूँं से ताबर तोड हमला कर दिया और उनकी कारबाइन लेकर फरार हो गया सिपाही को जिलस्पताल पहुँचाया गया जहां उनकी हालत काफी खराब हो गए और फिर उन्हें वहां से लखनो रेफर कर दिया गया खुद विधायक ने सिपाही को बहतर इलाज के लिए मिदानता हॉस्पिटल में एडमिट कर आया लेकिन अफसोस राकेश इस जिन्दगी की जंग को हार गया पुरे मामले में जी आरपी सुल्तान पूर, सुल्तान पूर पुलिस और स्टेफ की टीम कारबाइन बरामत करने के साथ साथ हमलावर की तलाश कर रही है बदमाश का स्केच तक जारी किया गया है लेकिन अभी तक बदमाश पुलिस की गिरफ्त से काफी जादा दूर है पुलिस को नहीं पता कि वो आरोपी कहा है और उसने इस घटना को क्यों अंजाम दिया यह खबर हमारे समवाद दाता खुशीत खान राजू ने कबर की है आपको यह खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप यह खबर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें और हाँ खबरे पसंद आ जाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें